नमस्कार, capital tv देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, Delhi High Court से दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को बहुत बड़ा झटका लगा है। हाईकोर्ट ने अपना फैसला सुना दिया है और अरविंद केजरीवाल को की याचिका को हाईकोर्ट ने खारिज कर दिया है। मतलब अब जेल में ही रहेंगे अरविंद केजरीवाल। चारों तरफ से अरविंद केजरीवाल अब बुरे फंस चुके हैं। तो क्या कुछ कहा हाईकोर्ट ने अपने फैसले में, बताएंगे आपको। मेरे साथ जुड़े हैं capital tv के editor in chief Dr. Manish Kumar. बहुत बड़ा झटका है ये। आज क्या-क्या हुआ हाईकोर्ट में, हाईकोर्ट ने अपने फैसले में क्या कुछ सुनाया?
देखिए, हाईकोर्ट का जो फैसला है उसको आप ये कह सकते हैं कि क्या हुआ। आज हाईकोर्ट के अंदर अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी बर्बाद हो गई, गॉन विद द विंड, खत्म। कारण अब तक जितने भी झूठ, जितने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस, और आज मीडिया को अपना अवलोकन करना चाहिए कि आपने पता नहीं किस कारण से, किस लोभ से इन लोगों को, इस तरह के तत्वों को आपने प्लेटफॉर्म दिया झूठ परोसने के लिए। आज हाईकोर्ट के अंदर दूध का दूध और पानी का पानी हो गया। तमाम आरोप, तमाम आरोप, जितना भी इमेजिनेशन ये लोग कर सकते थे, अब तक जितनी भी दलीलें इन लोगों ने दी, एक एक का जवाब दिया गया है, एक एक का जवाब दिया गया है। और सबसे पहले ये कि कट्टर ईमानदार हैं हम, कोई घोटाला नहीं हुआ, कोई सबूत नहीं, कोई पैसा बरामद नहीं हुआ। दिल्ली हाईकोर्ट ने साफ-साफ कहा कि इनफ सबूत दिए गए हैं, ईडी की तरफ से इतना सबूत दिया गया है कि जिसमें जो भी कार्रवाई ईडी की तरफ से की गई है वो बिल्कुल सही है,
केजरीवाल की गिरफ्तारी वैध है।
बिल्कुल वैध है। समझ, आपने क्या कहा भाई कि ये, आपने कहा कि भाई देखिए ये पॉलिटिकल साजिश हो रही है मेरे साथ, ये लोकसभा का चुनाव आ गया और इसीलिए जो है हमें जो है वो गिरफ्तार किया गया है ताकि हम प्रचार नहीं कर सके। जज ने कहा कि कोर्ट किसी पॉलिटिकल कंसिडरेशंस के ऊपर कोई फैसला नहीं करती। आप आज आपकी नींद खुली है, अगर आपको यह मालूम नहीं था कि लोकसभा के चुनाव कब होने वाले हैं, अक्टूबर में जब पहला समन गया तभी आपको कोऑपरेट करना था। मतलब ये जो समझ दिए गए, ना सिर्फ वो लीगल बताया गया, ये भी दोष केजरीवाल के ऊपर दिया गया कि आपकी वजह से लेट किया गया, आप कोऑपरेट आपने नहीं किया। अब ये बातें जो कही जा रही है ये ध्यान से समझ लीजिए कि अभी पंद्रह दिन और ये जाएगा, फिर पंद्रह दिन और जाएगा, फिर बेल के लिए इसको हाई कोर्ट ही आना पड़ेगा, यही जज साहब होंगे। और वो कि कह रहे हैं कि ये सब बेकार की बातें मत किया करो, यहां political play level playing field नहीं मिल रहा, इस तरह की दलीलों का कोई स्थान नहीं है। दूसरी चीज उन्होंने कहा, क्या कह रहे हैं कि देखिए कोई केस नहीं है, जो लोग दस साल से कुछ नहीं बोल रहे थे, जो कुछ नहीं बोल रहे थे।
देखिए, हाईकोर्ट से तो बड़ा झटका लगा है, लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर यह भी आ रही है कि हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ अरविंद केजरीवाल सुप्रीम कोर्ट का रुख करेंगे।
भाई ऐसा करते हैं, मैं तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया से गुजारिश करूंगा कि केजरीवाल के लिए एक अलग कोर्ट खोल दीजिए, क्योंकि ये तमाशा आप देखिए, जब से ये शराब घोटाला सामने से आया है, हर एक दिन दो दिन ऐसा लग रहा है कि पूरी दुनिया में, पूरे हिंदुस्तान में सिर्फ एक जो तिहाड़ी चीफ मिनिस्टर है उसके और उसके चट्टे वट्टों के लिए ही पूरे हाई कोर्ट का समय, सुप्रीम कोर्ट का समय, लोअर कोर्ट का समय, ये सारी चीजें सिर्फ उसके लिए ही बनी है। ये तो सवाल पूछना पड़ेगा कि आप इस तरह के लोगों को क्या देश की हर आम जनता को इस तरीके से तुरंत तुरंत हाई कोर्ट के अंदर, फॉरेन सुप्रीम कोर्ट के अंदर सुनने की का कोई प्रावधान है? आप स्पेशल ट्रीटमेंट देते हो, इसलिए वो कानून को अपने जूते के नोक पे रखता है, एजेंसियों को जूते के नोक पे रखता है। और मैं आपको बता दूं, ये बात दिल्ली हाईकोर्ट की तरफ से कहा गया, ये कहा कि कोई सबूत नहीं मिला, लोगों के बयान के आधार पे है। जज साहब ने आज साफ साफ अपने ऑर्डर में लिखा है कि ये सारे बयान जो दिए जाते हैं वो 164 के तहत दिए जाते हैं, मजिस्ट्रेट के सामने वो बयान होता है, और जब आप इन बयानों के ऑथेंटिसिटी के ऊपर आप सवाल उठाते हो तो आप जजेस और कोर्ट के इंटेंशन के ऊपर भी सवाल खड़े करते हो। ये नाकाबिले बर्दाश्त है, ये काम नहीं करना चाहिए।
लेकिन क्या उम्मीद कर सकते हैं सुप्रीम कोर्ट से, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट तो मनीष सिसोदिया भी गए थे, वहां से भी याचिका खारिज हो गई थी, क्यूरेटिव पिटीशन भी खारिज हो गई।
देख
ऐसे में क्या अरविंद केजरीवाल सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, कोई राहत मिलेगी?
देखिए राहत, देखिए ये ओपन एंड शट केस है भाई। दिल्ली की जनता जान नहीं रही है, जज साहब जान नहीं रहे हैं कि दिल्ली में क्या चल रहा था शराब के समय, एक के साथ एक फ्री, सरकार ने आप, आपने पूरा कार्टेलाइजेशन कर दिया, वो मुफ्त में हो रहा था। क्या जजेस ये नहीं जानते कि दिल्ली के अंदर में जिस सरकार को एक बोतल के ऊपर साढ़े तीन सौ रुपए फायदे होते थे, वो घट गया, तीस रुपए पे आ गया। आप सारे फायदे जो है रिटेल शॉपकीपर्स को आप दे रहे हो। आप ये बता दे कोई कि ये कैसी सरकार है, ये कैसी नीति है कि जो सेल है वो 87% बढ़ गया, ऑलमोस्ट डबल हो गया, और आप, आपका मुनाफा डबल होने के बजाय आप 37% घाटे में चले गए। ये तो ओपन एंड शट केस है। लेकिन सवाल दूसरा है जो आपने पूछा, केजरीवाल हो, मनीष सिसोदिया हो, संजय सिंह हो, इनको अपने पॉकेट से तो पैसा नहीं लग रहा है। ये दिल्ली की जनता हमारे आपके टैक्स के पैसे का इस्तेमाल कर रहा है। ये बड़े-बड़े वकीलों को इसका एक व्हाइट पेपर निकलना चाहिए, किसी को आरटीआई डालना चाहिए और ये पता करना चाहिए कि अपने पाप को, अपने कुकर्म को छिपाने के लिए हम लोगों के कितने करोड़ों रुपए इसने यमुना में बहा दिए। ये तमाशा चल रहा है देश के अंदर में, आज यहां तो कल वहां। एक काम किया जाए कि जितने भी ये जो जितने भी लोग, ये जो बड़े-बड़े नेता हैं, इनके लिए अलग प्रोविजन ही क्रिएट कर दिया जाए कि भाई ये लोग यहीं पे घूमते घामते रहेंगे, इनको काम धाम से कोई लेना देना नहीं है। आज ही दिल्ली कोर्ट, दिल्ली का हाई कोर्ट से ये जो एक फैसला आया है, वो दिल्ली के एक्टिंग चीफ जस्टिस हैं मनमोहन साहब, उन्होंने इसके स्कूल के पूरे सिस्टम के ऊपर एक सप्ताह का वक्त दिया है कि क्या, और साफ-साफ जजमेंट में कहा गया कि केजरीवाल की सरकार जो है ये झूठे प्रचार में लिप्त है और जमीनी हकीकत कुछ और है। तो खैर ये सारी चीजें तो अपनी जगह पे है, लेकिन आप सुप्रीम कोर्ट जाएं, भाई सुप्रीम कोर्ट तो मनीष सिसोदिया भी गए, मिल गया। सुप्रीम कोर्ट आप गए तो आप देखिए कि आप क्या लेकर के जाएंगे सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में लेकर के जाएंगे इस जजमेंट को। इस जजमेंट में कौन सी ऐसी बात है जो चैलेंज की जा सकती है? इस जजमेंट में ऐसी कोई बात ही नहीं है जो चैलेंज नहीं की जा सकती है। दिक्कत तो यह है कि सुप्रीम कोर्ट से भी जब ठप्पा लग जाएगा तो क्या करेंगे आप? जिस तरह का ये जजमेंट आया है, जिस तर्क पे आया है कि देखिए आपकी सबसे पहली गलती तो ये हो गई कि आप जो है, जब आपको पहला समन दिया गया आपने मना कर दिया, आप इलीगल बताते गए। भाई इलीगल बताने के लिए तो आप इलीगल सबूत साबित करना पड़ेगा, और जब साबित करने के लिए कहा जाता है कि कैसे इलीगल है तो आप कहते हो कि नहीं नहीं ये तो पॉलिटिकल साजिश है, हमें इलेक्शन से रोकने के लिए ये सारा काम करने के लिए कहा जा रहा है। तो मुझे लग रहा है कि ये जो हाईकोर्ट का जो फैसला है यही फैसला सुप्रीम कोर्ट में ही होगा। अब सवाल कोई दूसरा है, सवाल राजनीतिक है। राजनीतिक ये है कि अब तक तो इस तरह के तमाम अनर्गल आरोप लगाते हुए आ रहे थे ये आम आदमी पार्टी वाले। अच्छा एक और बात, ये जो संजय सिंह बाहर आया, बड़ा खुलासा, बड़ा खुलासा कि ये देखिए कि जो मनी ट्रेल मिल गया, बीजेपी वालों ने शराब व्यापारी से जो है पचपन करोड़ रुपए खाए, जज साहब ने अपने जजमेंट में लिख दिया। कौन इलेक्टोरल बॉन्ड में कौन किसको दे रहा है, नहीं दे रहा है, कौन कहां गया नहीं गया, ये इस केस से कोई जुड़ा हुआ मसला नहीं है। मतलब ये कि आपके सारे दावे कि भाई ईडी का गलत इस्तेमाल हो रहा है, इलीगल तरीके से गिरफ्तार किया गया, सबूत नहीं होने के बावजूद भी जेल में डाल दिया गया, हमें प्रचार से रोका गया, हमें जो है वो पॉलिटिकली विक्टिम की बनाया जा रहा है, ये सारे दावे, एक एक दावा, एक एक प्रेस कॉन्फ्रेंस, इसके जो प्रवक्ता हैं वो जो अब तक परोस रहे थे उन सारे सवालों का जवाब बड़े कायदे से आज कोर्ट से दिया गया है। अब तो देखना होगा कि अब कौन सा नया पैतरा ये अब कहना शुरू कर देंगे कि जज भी जो है वो नागपुर से चल रहा है, जजेस के ऊपर ही अब ये लोग कटाक्ष करेंगे कि इस देश में अब जो है उसकी उम्मीद नहीं है। अब यूएन जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट के बाद जो है यूएन जाएंगे, तो पता नहीं कहाँ कहाँ जाएंगे। लेकिन जो अभी जो वस्तु स्थिति है वो ये है कि जो हाई कोर्ट का फैसला आया है ये केजरीवाल की बर्बादी की शुरुआत है।
जी धन्यवाद सर अपडेट के लिए। तो कह सकते हैं कि अरविंद केजरीवाल बर्बाद हो गए हैं। तीन अप्रैल को हाईकोर्ट में अहम सुनवाई हुई थी, दोनों ही पक्षों की तरफ से तमाम तरह के दलील रखी गई थी और आज कोर्ट की तरफ से फैसला सामने आ चुका है। कोर्ट ने अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी को वैध बताया है और कोर्ट ने यह भी कहा है कि ईडी ने पर्याप्त सबूत दिए हैं और इसी के साथ केजरीवाल की याचिका हाई कोर्ट से खारिज कर दी गई है। और खबर है कि अरविंद केजरीवाल अब सुप्रीम कोर्ट का रुख करेंगे। कुल मिलाकर ये केजरीवाल के लिए बहुत बड़ा झटका है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, capital tv.